कैसे भी सभी प्यारे प्यारे छात्रों, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल teachers adda पर। शिक्षक भर्ती में प्राथमिक और माध्यमिक के कुछ पद आने वाले हैं, कैसे ये पद होंगे, कौन अप्लाई कर सकता है, क्या सारी चीज़ें, सीटेट नहीं चाहिए होगा लेकिन जो दूसरी चीज़ चाहिए वो थोड़ा सा खतरनाक है। तो राज्य सभी लोग अप्लाई कर सकते हैं। थोड़ा सा डिटेल में समझ लेते हैं क्या है। तैयारी कर रही है भाई Madhya Pradesh में सरकार जो है 9000 शिक्षकों के पद हैं, 2000 और बाकी पद हैं, कुल मिलाकर लगभग 11000 पदों पर अगस्त के महीने में भर्ती कराने की तैयारी है। इसको लेकर आप सभी समाचार पत्रों में देख सकते हैं। कैलेंडर जारी करेगा विभाग बहुत जल्द। और जो ज़्यादा पद हैं अभी वो हैं आपके वर्ग दो के, ग्रेड टू की जो वैकेंसी है उसके लिए है। इसमें वही बच्चे अप्लाई कर पाएंगे जिन्होंने पहले MP TET क्लियर किया हुआ है। तो मैं जो आप लोगों को बता रहा हूं वो अच्छे से समझते चलना भाई, कंफ्यूज मत होना। MP TET varg 2 जो ये वाली वैकेंसी है इसे आप टीजीटी की तरह मानिए, ठीक है, वहां पर इसे वर्ग दो बोला जाता है। बहुत से लोग अभी ज्वाइनिंग कर भी रहे हैं, बहुत अलग-अलग राज्यों से ज्वाइनिंग कर रहे हैं पीजीटी लेवल पर, यानी कि जो आपकी वर्ग एक की भर्ती है उसकी अभी ज्वाइनिंग चल रही है। जहां तक बात है वर्ग तीन की, यानी कि पीआरटी की, तो ये तो मैंने पहले बताया आप लोगों को बीएड वालों के लिए वर्ग दो MP TET जिन्होंने दिया हुआ है अब उसका मेंस का एग्जाम होगा अगस्त में प्रस्तावित है। उसको लेकर सारी तैयारियां जो की गई हैं उसके बारे में बताया गया है कि एग्जाम जो पेपर जो छपे बनेगा वो पाँच मिनट पहले बनेगा, फिर सीधा प्रिंट कराकर सेंटरों पर भेजा जाएगा। ऐसी कुछ कुछ तैयारियों के बारे में बात हुई है। अब बात करूं अगर मैं वर्ग तीन की, तो इसके लिए भी आपको MP TET देना पड़ेगा। सिर्फ MP TET के बेसिस पर ही ये लोग जो हैं एग्जाम, मतलब कोई और मेंस एग्जाम लेते नहीं है। कई बार बोलते हैं लेंगे लेकिन लिया आज तक नहीं है। जब भी हुआ है तो MP TET से ही ये वर्ग तीन में ज्वाइनिंग करवा देते हैं। तो MP TET में भी वैकेंसीज आने की उम्मीद है। अब इसमें कुछ कुछ लोग जो है आरटीई के थ्रू की भाई, भाई जो रेशियो मेंटेन करना होता है उस वजह से वैकेंसीज नहीं है, ऐसा कुछ बातें कही जाती है। लेकिन ये सब बातें 2020 में भी थी और आप लोग जानते हैं कि वैकेंसीज एकदम से आई थी, एकदम से एग्जाम हो गया था, बहुत ज़्यादा टाइम भी बच्चों को नहीं मिला था। तो आप लोग तैयारी करते रहें MP TET को लेकर भी, इसकी भी वैकेंसीज बहुत जल्द देखने को मिलेंगी। अभी माध्यमिक के पद आ रहे हैं, लेकिन प्राथमिक और माध्यमिक दोनों ही जो है विभाग इन दोनों ही पदों की पूर्ति अब करना चाहता है। तो ये चीज़ थी। वर्ग एक के एग्जाम हो चुके हैं, उसकी अभी ज्वाइनिंग चल रही है। वर्ग दो का भी मेंस होना है अगस्त में, और इसी के आसपास उम्मीद है कि वर्ग तीन भी आएगा। सभी राज्य के लोग अप्लाई कर सकते हैं, सी टेट नहीं चाहिए, वहां का इनका अपना टेट होगा वो देना पड़ेगा, उसके बाद एग्जाम, मतलब उसके बाद सीधी फिर आपकी ज्वाइनिंग होती है। कोई मेंस वगैरह का एग्जाम इसमें तो नहीं होता, इसमें करवाते हैं अलग से, जो कि अब हो रहा है अगस्त में। तो ये थी जानकारी। बाकी कोई बच्चा जो बैच में एनरोल करना चाहता है, नीचे नंबर आप देख पा रहे होंगे, उस पर आप फोन कर सकते हैं। Best of luck.